दोस्तों, आपके लिए लेके आ गया हूँ आपके अपने इंडिया के सबसे बड़े commercial vehicle channel Bharat vehicles पर एक और नया वीडियो। आज मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ एक ऐसा कंपैरिजन video जिसमें मैं कंपेयर करने वाला हूँ एक इलेक्ट्रिक ऑटो को एक पेट्रोल ऑटो के साथ। तो हम कंपेयर करने वाले हैं महिंद्रा के फेमस Treo HRT को बजाज के famous petrol compact R E auto के साथ। दोस्तों, video बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। दोनों ऑटो की टक्कर करके देखेंगे कि कौन सा ऑटो आपके लिए बेस्ट होने वाला है। तो आपको video पूरा अंत तक देखना है और आपने अभी अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, जिससे कि हमारे आने वाले ऐसे ही वीडियोज़ आपको मिलते रहें। तो स्टार्ट करते हैं आज के इस कंपैरिजन video को। सबसे पहले हम देखेंगे दोनों गाड़ियों के इंजन को। Bajaj Compact R E auto में आपको यहाँ पर पेट्रोल इंजन लगा के दिया जाता है, यानी कि ये एक पेट्रोल से चलने वाला इंजन रहेगा। वहीं जो महिंद्रा का Treo HRT auto आता है, इसमें आपको इलेक्ट्रिक इंजन देखने को मिलेगा, यानी कि इसमें आपको इलेक्ट्रिक मोटर और बैटरी से चलने वाला गाड़ी मिलेगा। दोस्तों नेक्स्ट अगर बात करूं दोनों गाड़ियों के टॉर्क के बारे में, Bajaj Compact R E auto का टॉर्क 19.2 न्यूटन मीटर रहता है, वहीं Mahindra Treo HRT का टॉर्क 42 न्यूटन मीटर रहता है। तो टॉर्क के मामले में Mahindra Treo HRT आपको ज़्यादा देखने को मिलने वाला है। बात करेंगे दोनों ऑटो के पावर के बारे में, तो दोनों ऑटो की जो इंजन की पावर रहती है इसमें आपको कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। दोनों ही ऑटो यानी कि Bajaj Compact RE और Mahindra Treo HRT यहाँ पर आपको 10 हॉर्स पावर का आउटपुट आपको देते हैं। दोस्तों अगर बात करें दोनों ऑटो के गियर्स के बारे में, तो यहाँ पर Bajaj Compact RE आपको फोर स्पीड गियर बॉक्स के साथ देखने को मिलता है। वहीं Mahindra Treo HRT में एक फॉरवर्ड और एक रिवर्स गियर यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। गियर को कंपैरिजन करने के बाद हम नेक्स्ट कंपेयर करेंगे दोनों ऑटो की रेंज को। Mahindra Compact RE में आपको रेंज का ज़्यादा इशू नहीं रहता है, क्योंकि एक ये पेट्रोल से चलने वाला ऑटो रहता है, पेट्रोल की अवेलेबिलिटी हर जगह रहती है। महिंद्रा ट्रियो एक इलेक्ट्रिक ऑटो है तो इसमें रेंज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है, क्योंकि बैटरी को चार्ज करके आपको चलाना पड़ता है, फिर से बैटरी को चार्ज करने में आपको तीन से चार घंटे का टाइम लग जाता है। दोस्तों इसमें आपको यहाँ पर 141 किलोमीटर की रेंज देखने को मिलती है, जो कि एक अच्छी खासी रेंज है ऑटो के लिए। दोस्तों बात करूं दोनों गाड़ियों की मैक्सिमम स्पीड के बारे में, तो Bajaj Compact RE आपको पैंसठ किलोमीटर पर आवर की मैक्सिमम स्पीड के साथ मिलता है। वहीं Mahindra Treo HRT आपको पचपन किलोमीटर पर आवर की मैक्सिमम स्पीड के साथ मिलता है। अगर मैं बात करूं दोनों गाड़ियों के चार्जिंग टाइम के बारे में, तो Bajaj Compact RE में चार्जिंग टाइम एप्लीकेबल नहीं रहता है, क्योंकि एक ही पेट्रोल से चलने वाला ऑटो रहता है। वहीं जो Mahindra Treo HRT रहता है, ये एक बैटरी से चलने वाला ऑटो रहता है, तो इसकी बैटरी को एक बार में पूरा चार्ज करने में तीन आवर पचास मिनट यानी कि लगभग लगभग चार घंटे का टाइम लगता है। तो यहाँ पर एक आपको ये मेजर डिफरेंस दोनों ऑटो में देखने को मिलेगा।
दोनों गाड़ियों के चार्ज टाइम को कंपेयर करने के बाद आगे बढ़ते हैं video में, बात करेंगे दोनों गाड़ियों की बैटरी के बारे में। तो यहाँ पर Bajaj Compact RE में आपको नॉर्मल बैटरी जो कि सिंपल गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए और थोड़ा सा लाइट के एप्लीकेशन के लिए मिलती है तो 12 वोल्ट की बैटरी यानी कि 32 एम्पियर आवर की बैटरी इसमें लगा के दी जाती है। वहीं जो Mahindra Treo HRT आता है, ये एक बैटरी से चलने वाला ऑटो रहता है, तो इसमें आपको बहुत बड़ी बैटरी लगा के दी जाती है जो कि 48 वोल्ट की लिथियम आयन बैटरी रहती है। दोस्तों नेक्स्ट कंपेयर करते हैं दोनों गाड़ियों के ब्रेक्स को। तो यहाँ ब्रेकिंग सिस्टम में आपको कोई अंतर देखने को नहीं मिलेगा। दोनों ही गाड़ियों में आपको कंपनियों के द्वारा हाइड्रोलिक ब्रेकिंग सिस्टम लगा के दिया जाता है, जो कि बहुत अच्छा खासा ब्रेकिंग सिस्टम रहता है। नेक्स्ट अगर बात करें दोनों गाड़ियों के टायर्स के बारे में, तो Bajaj Compact RE में आपको 4.5 point five into ten eight P R के टायर्स देखने को मिलेंगे। फ्रंट में एक टायर और रियर में दो टायर, एक स्पेयर टायर आपको कंपनी प्रोवाइड करती है। वहीं Mahindra Treo HRT में आपको टेन आर ट्वेंटी के टायर्स देखने को मिलेंगे। फ्रंट में एक टायर, पीछे की साइड दो टायर और यहाँ भी एक स्पेयर टायर आपको महिंद्रा देता है। दोस्तों टायर को कंपेयर करने के बाद आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दोनों के सस्पेंशन के बारे में। तो Bajaj Compact RE में आपको स्प्रिंग विद हाइड्रोलिक डैम्पर वाला सस्पेंशन फ्रंट साइड में लगा के दिया जाता है। वहीं Mahindra Treo HRT की फ्रंट में आपको helical spring with damper hydraulic shock absorber वाला सस्पेंशन लगा के दिया जाता है। तो यहाँ पर लगभग लगभग आपको एक जैसा सस्पेंशन देखने को मिलेगा। दोनों ही का फ्रंट सस्पेंशन जो रहता है काफ़ी मजबूत और बहुत ज़्यादा शानदार सस्पेंशन यहाँ पर आपको लगा के दिया जाता है, जिससे आप ज़्यादा से ज़्यादा पेलोड इसमें लेके जा सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट हम बात करते हैं दोनों के रियर सस्पेंशन के बारे में। तो Bajaj Compact RE में आपको यहाँ पर रियर साइड में स्प्रिंग विथ हाइड्रोलिक डैम्पर वाला सस्पेंशन यहाँ पर लगा के दिया जाता है। वहीं मैं Mahindra Treo HRT के रियर सस्पेंशन की बात करूँ, यानी कि पीछे की सस्पेंशन की बात करूँ, तो rigid axle with leaf spring suspension यहाँ पर आपको लगा के दिया जाता है, जो कि बहुत अच्छा खासा सस्पेंशन रहता है। ये बहुत हैवी और बहुत ही ज़्यादा पेलोड लेके जाने की, ले जाने की क्षमता यहाँ पर रखता है। video में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं दोनों गाड़ियों के यहाँ पर स्टीयरिंग के बारे में। तो दोनों गाड़ियों की स्टीयरिंग में आपको डिफरेंस नहीं देखने को मिलने वाला है। दोनों ही गाड़ी यानी कि Bajaj Compact RE और Mahindra Treo HRT में आपको हैंडल बार वाला स्टीयरिंग लगा के दिया जाता है, जो कि सिमिलर टू टू व्हीलर यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। जैसा आपको बाइक या स्कूटी में यहाँ पर हैंडल देखने को मिलेगा, सेम हैंडल बार वाला स्टीयरिंग आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। दोस्तों बात करेंगे दोनों गाड़ियों के ओवरऑल लेंथ के बारे में। Bajaj Compact RE की ओवरऑल लेंथ यहाँ पर छब्बीस सौ पैंतीस एम एम और Mahindra Treo HRT की ओवरऑल लेंथ यहाँ पर सत्ताईस सौ उनहत्तर एम एम रहती है। लेंथ को कंपेयर करने के बाद हम दोनों गाड़ियों के विड्थ को कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर Bajaj Compact RE की जो ओवरऑल विड्थ रहती है तेरह सौ एम एम रहती है और Mahindra Treo HRT की जो ओवरऑल विड्थ रहती है ये तेरह सौ पचास एम एम आपको देखने को मिलेगी।
दोस्तों, अगर दोनों ही ऑटो के मैं हाइट की बात करूं तो यहाँ पर Bajaj Compact RE की हाइट 1700 mm और Mahindra Treo HRT की हाइट यहाँ पर आपको सत्रह सौ सत्तावन एम एम देखने को मिलेगी। तो डायमेंशन वाइज दोनों का लगभग लगभग यहाँ पर आपको सिमिलर देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, डायमेंशन के बाद बात करेंगे दोनों के व्हील बेस के बारे में। तो Bajaj Compact RE का व्हील बेस यहाँ पर आपको 2000 mm और Mahindra Treo HRT का व्हील बेस आपको बीस सौ तिहत्तर एम एम देखने को मिलेगा। तो हल्का सा माइनर सा अंतर आपको व्हील बेस में देखने को मिलेगा। अगर दोनों की ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूं तो Bajaj Compact RE का ग्राउंड क्लियरेंस 170 mm और Mahindra Treo HRT का ग्राउंड क्लियरेंस बयालीस एम एम आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में Bajaj Compact RE आगे निकल जाता है। अगर बात करें दोनों की ग्रेडेबिलिटी यानी कि चढ़ाई चढ़ने की क्षमता के बारे में, तो यहाँ पर Bajaj Compact RE की ग्रेडेबिलिटी 20% रहती है। वहीं Mahindra Treo HRT जो इलेक्ट्रिक ऑटो है इसकी ग्रेडेबिलिटी 12.7% रहती है। यहाँ पर आपको मेजर चेंज देखने को मिल रहा है। Bajaj Compact RE को आप ज़्यादा चढ़ाई में चढ़ा सकते हैं, वहीं जो महिंद्रा का Treo HRT है compare to Bajaj Compact RE ये उतनी ज़्यादा चढ़ाई में नहीं चढ़ पाएगा। दोस्तों, बात करें दोनों के ग्रॉस व्हीकल वेट यानी जी वी डब्ल्यू कैपेसिटी के बारे में, तो यहाँ पर Bajaj Compact RE का ग्रॉस व्हीकल वेट छः सौ बहत्तर के जी रहता है। वहीं Mahindra Treo HRT का ग्रॉस व्हीकल वेट साढ़े तीन सौ के जी रहता है। तो यहाँ पर आपको ग्रॉस व्हीकल वेट में भी काफ़ी डिफरेंस दोनों ही ऑटो में देखने को मिलने वाला है। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे दोनों की यहाँ पर नेक्स्ट स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो डिस्कस करते हैं दोनों की सीटिंग कैपेसिटी को। Bajaj Compact RE आपको डी प्लस फोर यानी कि एक ड्राइवर के साथ चार पैसेंजर्स की बैठने की व्यवस्था के साथ आपको मिलता है। वहीं Mahindra Treo HRT आपको डी प्लस थ्री यानी कि एक ड्राइवर के साथ तीन पैसेंजर्स की बैठने की सुविधा के साथ मिलता है। तो यहाँ पर आपको मेजर डिफरेंस देखने को मिलेगा। दोस्तों, फाइनली बात करते हैं दोनों के mileage के बारे में। Bajaj Compact RE एक पेट्रोल ऑटो है तो इसमें आपको 40 किलोमीटर पर लीटर का mileage देखने को मिलेगा, यानी कि एक लीटर में ये 40 किलोमीटर की रेंज तक जाएगा। वहीं Mahindra Treo HRT में mileage आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ये एक इलेक्ट्रिक ऑटो है, तो इसमें इलेक्ट्रिक बैटरी से एक बार चार्ज होने में ये चलता है। वो डिटेल्स हमने video के स्टार्टिंग में आपको दे दी थी। तो सारी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन को कंपेयर करने के बाद अगर मैं दोनों के price की बात करूं तो Bajaj Compact RE आपको 2.34 लाख रुपीज़ से 2.36 लाख रुपीज़ के एक्स शोरूम price में मिल सकता है। वहीं जो Mahindra Treo HRT आता है ये आपको 2.92 लाख रुपीज़ से 3.02 लाख रुपीज़ के एक्स शोरूम price में मिल सकता है। जो हम आपको price बता रहे हैं बेस्ड ऑन इंटरनेट research बता रहे हैं। अगर दोनों का एग्जैक्ट या ऑन रोड price आपको बताना पता करना है तो आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि दोनों ऑटो की शोरूम में आप विजिट करके पता कर सकते हैं। दोस्तों, आपको ये video कैसा लगा Bajaj Compact RE versus Mahindra Treo Yaari, जो कि फेमस इंडिया के चलने वाले दो ऑटो है, आप हमें comment सेक्शन में बताइए। Video को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।